Law of Thoughts के इस lecture series में आज हम negligence इस particular topic को discuss करेंगे और साथी में हम Contributory Negligence से भी deal करेंगे हम यह समझेंगे कि negligence क्या है और Contributory Negligence क्या है दोनों में difference क्या है और at the end हम एक case law भी देखेंगे अगर आप इस वीडियो को end तक देखते हूँ तो negligence और Contributory Negligence यह दोनों topic एकदम आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा अपने अब तक के वीडियोस में हमने डिफेंसेस अवलेबल अगेंस्ट लॉफ टॉच के तहत वॉलिंटी नॉन फिट इंजूरिया इस topic को डीटेल में डिसकस किया है अगर आप वीडियो में नए हो तो आप उन वीडियोस को देख सकते हूँ ताकि जो concept है law of thoughts का वो आपको समझ में आ जाएगी तो वॉलिंटी नॉन फिट इंजूरिया इसे हमने डिटेल में कवर कर लिया है वीडियो पढ़ा हुआ है आप देख सकते हूँ आज इस वीडियो में हम Contributory Negligence के बारे में बात करेंगी उसके पहले हम अपने चीजों को एक बार revise कर लेते हैं जैसे तॉट क्या है तो हमने ये जाना कि तॉट बेसिकली एक परशन का act है या it is an omission जिसके वजह से दूसरे परशन का private legal rights का violation होता है and thus जो रॉंग्डूर है जिसे हम तॉट फीजर कहते हैं जो तॉट कमिट करता है is libel to pay compensation to the plaintiff तॉट is basically legal wrong which violates the private legal rights of another person जो रॉंग्डूर है उसे हम तॉट फीजर कहते हैं इस तॉट फीजर को कुछ defenses मिले हुए हैं इन defenses का यूज करके ये तॉट फीजर अपने आपको compensation pay करने से बचा सकता है तो ये जो voluntary non-fit injuria है ये बेसिकली एक defense है in law of thoughts which means to a willing person it is no wrong और दूसरा जो आता है वो है negligence negligence basically it is a thought ये एक thought है Contributory negligence Contributory negligence ये क्या है ये इस दिफेंस दिफेंस available against thought तो ये क्या है Contributory negligence basically defense है फिर एक्स्टरपी कौसा नौन ओरिटर एक्सियो ये भी क्या है तो इन सभी डिफेंस को हम एक एक करके कबर कर रहे हैं और आज हम दूसरे डिफेंस वुची इन नगलीजिंस कोपड़ेंगे तो नेग्लीजेंस इट रहेसे तर्ता वेराज नेगैंस लिवीत्पेनस अविलिबल अगेंसड लॉफित्थael तॉन नेग्लीजेंस को हम हिंदी में कहते हैं लापा कौत्र लॉफिटर हमें अब जैसे मालो एक बस ड्राइवर बस स्टॉप पर बस को रोकता है पैसेंजर उतरते हैं लेकिन अभी एक पैसेंजर उतरने वाला होता है कि बस ड्राइवर बस को स्टार्ट कर देता है जिसके वजह से पैसेंजर नीचे गिर जाता है उसे चोटे लग जाती है तो ड्राइवर इस वाट ड्राइवर इस नेगलिजिंट और उसके उस एक्ट के वजह से पैसेंजर को क A person who is driving a car, he is in drunken state, पिया हुआ है, तरह पी कर गाड़ी चला रहा है, तो he is what, he is negligent, या he is driving very fast, तो these acts are called as negligence, ये act आपका क्या है, लापरवाही है, इसके वज़ा से दूसरे परिशन को हानी हो सकती है, छती पहुंच सकती है, तो negligence क्या है, it is basically a thought, which means it is legal wrong, that one party suffers at the hands of another, तो एक परिशन के negligent act के वज़ा से, दूसरे परिशन को loss suffer गवा, दूसरे परिशन को damage गवा, Negligence is a form of thought which evolved because some type of loss or damage occur between parties that have no contract between them and therefore is nothing for one party to sue the other, तो जब कभी भी दो परिशन के बीच, contract होता है, तो breach of contract के cases में, जो plaintiff है, जो aggrieved party है, क्या करता है, compensation लेता है, code से, लेकिन, जो negligence है, ये basically, दो परिशन के बीच के, breach of contract के वज़ा से arise नहीं होता है, जैसे, जो bus driver था, who was driving the bus, and the passenger who was getting down from the bus, और इसने बस start कर दिया, जिसके बज़ा से, जो passenger है, उसे चोटे आई, तो क्या इन दोनों persons के बीच, कोई contract था नहीं, तो वहीं से, जो negligence है, उसे एक thought के रुप में evolve किया गया है, क्योंकि अगर ऐसे damages हैं, जो कि breach of contract के वज़े से arise हो रहे हैं, तो उनके लिए compensation fixed है, बट कुछ ऐसे thoughts हैं, which are not the subject matter of contract between the parties, और उन में से ही एक है हमारा negligence नापरवाही, तो basically, जब एक परशन अपने legal duty को fulfill नहीं करता है, और उसके उस failure के वज़ह से, दूसरे परशन को losses suffer करना पड़ता है, तो उस परशन के उस act को हम कहते हैं, negligence, जैसे जो bus driver था, he was under the duty to observe that जो passengers हैं, वो पूरी तरह से bus से नीचे उतर गया हैं, right, Salmond ने कहा है, कि जो negligence है, it is basically culpable carelessness, in the words of Salmond, Salmond के सब्दों में, जो negligence है, अगर आप notes पाना चाहते हो, या आपको कोई doubt रहता है, कोई query है, तो आप मुझसे telegram channel पर जुड सकते हो, या आप मुझे Instagram पर follow कर सकते हो, ID नीचे show कर रहा है, तो Salmond ने कहा, कि जो negligence है, it is culpable carelessness, अब एक case है हमारे पास, negligence का, यह एक leading case है, दोनोग versus stevenshan, दोनोग versus stevenshan, दोनोग versus stevenshan के case में, दोनोग versus stevenshan, इस case में, basically, rules regarding principles of negligence was let down in दोनोग versus stevenshan, principle of negligence को लेकर के, जो rules है, वो बनाए गए, इस particular case में, जिसका नाम है, दोनोग versus stevenshan, क्या था यह case, in this case, it was held that, यह कहा गया, कि जो duty of manufacturer है, who manufactures something, for the consumers, जो producer है, duty of manufacturer was fixed towards ultimate consumers, तो इस case में, basically, manufacturer का, कुछ duty, बनाए गया, कि वो consumers के safety को, ध्यान में रखते हुए, products manufacture करे, consumers के health को, ध्यान में रखते हुए, products को manufacture करे, क्योंकि manufacturer, consumer से, direct, जुडाओ रखता है, इन दोनों के बीज, एक direct connection होता है, direct relation होता है, the duty of manufacturer, was fixed towards ultimate consumer, and it was held in, दोनोंग versus Stevenson, क्या था case, जो दोनोंग था, he was a consumer, और इसने, basically, जो overview है case का, एक coldering खरिदा, जिसमें क्या था, there was a snail, और उसे पीने के बाद, वो बिमार पड़ जाता है, बाद में उसे पता चलता है, कि उस bottle में, जिसे उसने consume किया है, एक snow, snail था, जोंक जिसे आप कहते हैं, और इसने क्या किया, जो, जिंजर बियर मानुफेक्ट्रर था, मिस्टर स्टिविंशिन, उस पर, केस फाइल कर दियो, तो, जो जो मानुफेक्ट्रर है, जो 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 करें, तो कोर्ट नहीं यह कहा, कि यह मैनुफेक्ट्र का डूटी है, कि वो प्रोड़क्ट को बनाते समय उसके सेफटी को, उसके स्टैंडर को मैंटेन करे, क्योंकि मैनुफेक्ट्र जानता है, कि उसके तरफ से कोई भी लापरवाही, कंजूमर के हिल्थ को डिस्टर्ब कर सकती है House of Lords ने जो decision दिया वो दोनोग के favor में दिया holding that Mr. Stevenson did owe a duty of care the court established the neighbor principle the court ने जोनोग versus Stevenson के case ने neighbor principle को let down किया neighbor principle which means कि एक person जो आपसे direct relation रखता है who is in connection with you directly तो वो क्या है वो आपका neighbor है and it is your duty to take care of him or her duty of manufacturer is towards his or her consumer so basically ये था negligence और case जिसमें rules regarding principles of negligence was let down so it is basically a tort अब हम बात करेंगे